नमस्कार मैं हूँ मिलाक्षी गुपता और आप देख रही है नेक्स नाइल लाइफ और स्वागत है आपका हमारे इस खास कारेखरम में अभिशेक बच्चन बॉलिवूड के उन चुनिंदा एक्क्रिस में से एक है जो बड़े से बड़ा स्टार्डम भी आसानिक से हैंडल कर लेते हैं हाल ही में एक्टर की फिल्म दा बिग बुल OTT प्लैटफॉर्म पर रिलीज हुई है और इस मूवी में अभिशेक की एक्टिंग की जम कर तारीफ की जा रही है फिल्म के प्रमोशन के दौरान एक्टर ने एक इंटर्व्यू दिया है जिसमें उन्होंने अपनी पतनी अश्वरे राए बच्चन और बेटिया राध्या बच्चन को लेकर कई बाते बताई हैं पहले तो आप ये जान लीजे कि एश्वरे राए और अभिशेक बच्चन की शादी 20 अप्रेल 2007 को बेहद ही शाही अंदाज में हुई थी दोनों की शादी में बॉलिवूड इंडस्ट्री का हर कलाकार नजर आया था जिस वज़ा से कपल की शादी की चर्चा लंबिस समय तक रही थी शादी के चार साल बाद एश्वरे राए ने बेटिया राध्या को जर्म दिया महीं अब एश्वरे और अभिशेक की तरह उनकी क्यूट बेटिया राध्या भी लाइम लाइम लाइट में बनी रहती है हालकि ये भी सच है कि बेटिया राध्या के होने के बाद एश्वरे ने बॉलिवूड से दूरी बना ली थी लेकिन अब वो फिर से फिल्मों में कमबैक कर चुकी है अब आपको बताते हैं एक्टर के इंटर्व्यू के बारे में धरसल अभिशेक बच्चर ने आर्जे सिर्दान से कनन से बाचीत के दौरान बताया कि अराध्या अपने ऑनलाइन स्कूल में बिजी है एक्टर ने कहा उन्होंने अराध्या को बता दिया था कि वो किस फैमिली से तालूक रखती हैं जब वो एक न्यू बॉन बेवी थी वो जानती थी कि उनके दादा दादी और उसके माता पिता दोनों एक्टर्स हैं और हम बहुत खुश नसीब हैं कि हमें लाकों लोगों से रिस्पेक्ट और प्यार मिलता है और आपको वो रिस्पेक्ट सीखनी होगी और उसकी सरहाना करनी होगी और भगवान को इसका शुक्रिया अदा करना होगा वो इन सब चीजों को लेकर काफी नॉर्मल है वो हमारी फिल्में देखती है और उन्हें इंजॉय करती है इससे पहले अश्वरिया और अरध्या का सोशल मीडिया पर एक डांस वीडियो सामने आया था एश्वरिय राय पच्चन अपनी बेटी अराध्या के बेहत करीब है एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था कि मैं अराध्या में एक मीनी मी देख सकती हूँ मैं उसे छोड़ने और उसे लेने के लिए हर दिन स्कूल जाती हूँ मैं ये करती हूँ क्योंकि मुझे ये करना पसंद है मैं उस समय का आनंद लेती हूँ जो हमें एक साथ बिताते हैं मैं बहुत खुश हूँ मैं उसके लिए हमेशा पोजेसिव रहूंगी अकसर देखने को मिलता है कि अराध्या के साथ हर मीडिया और प्रोमोशनल इवेंट में ही साथ नजराती है और इससे ही आप ये अंदाज़ा लगा सकते है कि माँ बेती कि ये जोड़ी एक दूसरे से कितना प्यार करती है कई बार तो एश और अराध्या को एक जैसी ड्रेस में भी देखा गया है बहुत कम ही पब्लिक प्लेस में एश कौन की बेटी के बिना देखा गया है फिलाहल ये बात तो साफ है कि अश्वर्या और अभिशेक की बेटी अराध्या अपने स्टार पेरेंस की तरह ही काफी समझदार है तो आपकी एक्टर के इंटर्व्यू पर क्या है आपकी राए हमें कमेंट करके जरूर बताएं लेकिन फिलाहल के लिए बस इतना ही बाकी देश और दुनिया से जुड़ी ताजित अमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहें नेक्स्ट नए लाइफ के साथ तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ है तो इसे लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें साथी साथ हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन लाइफ को भी जरूर सब्स्राइब करें